इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ फोडोशॉप इंट्रो टू इंडिपेंडिन्ट अगर आपने आस तक फोडोशॉप चलाया भी नहीं है और आपको बहुत अधा कॉंप्लेक्स लगता है फिर आपको थोड़ा बहुत आता है तो मैं इस वीडियो में आपको करना है मतलब 90 20 and 1080p सिलेक्ट करने के बाद आपको से राइट करके रिट वाले ओप्शन पर क्लिक कर दो जब आपको क्लिक करोगे अब आपको काम सुरू होता है देखो 6 मिनिट में आप ऐसा थमनेल क्रेट कर सकते हो अगर आप अपने आपको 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 सब्कार में बदद जो भी काम यही होता है मेस्क को इंपोर्ट करना तो आपको इमेज इंपोर्ट करना आगया आप ऐसको एड़स्ट करना देखो आप एक पर वसको एड़श्ट कर देतो अब दुपार अभर हाइजस्ट करनी जाते हो फिर प्रॉबलम आती है एक गरोगे आप उसको एड्जेस्ट कर सकते हो चोटा बड़ा और एंटर करोगे और तो अब लेज़ को स्लेक्ट करने के लिए एफ 7 क्लिक कर सकते हो या फिर बिंडों में जाकी लेयर ऑफाले option बेख्डाउंड कर सेकते हो आपको यहां से एक solid आप देख सेकते हो कि यह जो पीछे की साइड ते ग्रेडियन कलर है वह होगा जाइड करके जूम कर सकते हो और आपको साइड में भी जूम बला ऑप्शन लेकर को मिल रहा है अब यहां से भी आप अपने माउस को कुछ इस तरीकी से लेकी जाओगे तो आप जूम कर सकते हो माइनस वाले से जूम आउट कर सकते हो और अब मैंने यह इमेज को इंपोर्ट करा और इस पर डबल टैप करा लेयर पर जाके आप यहां से स्टो ड्रॉप शैडो सब कुछ दे सकते हो तो देखो यहां से जब आप लेयर पर जाते हो और इस पर डबल टैप करते हो तो आप यहां से बहुत सारे options देखने को मिल जाते हैं, आप इसकी opacity और भी बहुत कुछ कर सेकते हो, outer glow दे सकते हो, आप देखो खुद से जब आप introduce करोगे तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, आप T करके, यह फिर सिंपली आप टेक्स्ट वाला जो icon देख रहे हैं, आप इस basic to independent, मतलब basic से independent, मतलब आपको कुछ ऐसी चीजे में बता रहे हूं, जिससे आप खुद से create कर लोगे, अब देखो आप B, मतलब B प्रेस कर सकते हो, चोले बाला यह फिर आप उसको जो आपको यह option देख रहे हैं, इस प्रिभी कलिक करके, आप इसको adjust कर सकते हो, और CTRL T करक आप इसे चोटा बडा कर सकते हो, अगर आप डबल टाप करते हो, तो आप इसका drop shadow या फिर stroke दे सकते हो, आप इसको 3D में भी कर सकते हो, तो कई सारे option है, जब तक आप खुद से नहीं करोगे, आपको नहीं पता चलेगा, आप सेटिंग को छेडिए थोड़ा आपको बहु अच्छे quality के images होने चाहिए, अब अच्छे thumbnail कर सकते हो, अब प्लस वाले option पर क्लिक करके, amputee layer को create करेंगे, और ब्रस वाले option को चूज करके, हम इस वाली की से increase कर सकते है, और इस वाली की से decrease कर सकते है, तो देखो, ब्रस वाला size अब मैंने increase करा, अब जो layer था, अगर मैं पर इस वाले को चुछ कर रहा है, तो यह उपर की साइड आ रहा है, तो मैं इसे ड्रैग करके, पहले तो मैं color select कर लेता हूं, white color, और अब इस layer को अपने photo के नीचे ले आता हूं, और photo को नीचे ले, बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है, बहुत स्को पकड़ के, ड्रैग कर सकते हो, and thumbnail बताना देखो, literally बता रहा हूं, इतना tough नहीं है, बस आपको combination रखना है, images का, अब जैसे मैंने ये वाला image को import कर रहा है, एक note का, अगर आपको filter देना है, तो आप यहाँ पर blur वाला option क्लिक करिए, and Gaussian blur देना है, motion blur देना है, तो आप भी यहाँ से दे सकते हो, तो करना, text को write करना, font को select करना, and, जो glow effect होता है, भो तो मैं इसमें नहीं बताने वाला, उसमें बहुतादा time लग जाएगा, and, एक camera नो filter करके option होता है, आपको उसके बारे में पता होना चाहिए, कैसे आप अपने image को enhance करोगी, तो आप मैंने इस image को import कर रहा है, मुझे इसमें selected area चाहिए, तो मैं यह जो rectangle tool है, मैं इसका use करूँगा, and, जितना भी मेरे को area चाहिए, मैं इसको select करूँगा, and, select करने के बाद, जो आपको इदर side में option दिख रहा है, box जैसा, आपको इस पर click करना है, आपको selected area है, वो आप select कर लोगे, अब B press करके, आप इसको छोटा कर सकते हैं, आप उससे इन्हांस कर सकते हैं, अब देखो जो ब्रेस वाला quick selection tool होता है, आप select subject से भी कर सकते हैं, इसकी मैं से आप select कर सकते हो, किसी भी image को, मतलब किसी भी photo में से, आप image को अलग कर सकते हो, तो, and, इसको आप छोटा बड़ा घर सकते हो, control T से, and, जो आपको नीचे की साइड जो rectangle tool मिलता है, इसकी मिलता है, इसकी मिलत से, आप जो भी, मतलब, background में, जो भी color color देना है, जो ब्रेसर टूल से, अप एरेसर टूल से, आप erase कर सकते हो, तो, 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 इतने जादा, मतलब, hard नहीं होते हैं, अब धीरे-धीरे समझते जाते हो, अब वीडियो अच्छा लगाओगा, अगर अब आपको समझ में आ गया होगा, अब आप खुद से थम्निल क्रेट कर पाओगे, so, आई वीडियो अच्छा लगाओगा,